वास्तविकता के साथ जागो। आ रहा हूँ मैं।
आज free fire India play store पे वापस आ चुका है। ये एकदम पैगाम लेके कि मैं कहीं नहीं जा रहा हूं, मैं बल्कि आ रहा हूं वापस।
Free Fire India इस गेम का भाई हम लोग लिटरली पाँच महीनों से वेट कर रहे हैं। जो लास्ट अनाउंसमेंट हुई थी Free Fire India की थी, वो थी पाँच सितंबर। पाँच सितंबर को अपना Free Fire India आने वाला था। बट अभी तक टिल this date भाई अपना Free Fire India नहीं आया है।
हाँ।
आज गाइस पाँच छह महीने होने को आया बट Free Fire India का कुछ भी अता पता नहीं है भाई, कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रहा। एंड इसी रीजन से गाइस मैंने मेरे चैनल पे पिछले तीन चार पाँच महीनों से मैंने कोई भी वीडियो नहीं डाला था। बट आज गाइस मैं इतने दिनों बाद वीडियो क्यों डाल रहा हूँ तुम्हें पता ही होगा, क्योंकि भाई अभी एक तगड़ी अनाउंसमेंट निकल गई अपने Free Fire India को लेके। एंड ये चीज मैं तुम्हारे साथ शेयर करना चाहता हूँ, इसी रीजन से वीडियो बना रहा हूँ। तो मेक श्योर इस वाले वीडियो को एंड तक देखना ताकि तुम्हें Free Fire India की एक तो confirm date पता चल जाए। एंड Free Fire India को लेकर जितने भी तुम्हारे डाउट है सारे के सारे आज मैं तुम्हें सोल्व कर दूंगा, सब कुछ बता दूंगा।
इतनी खुशी।
क्योंकि तुम्हारे भाई के हाथ में लगी है कुछ ऐसी तगड़ी इन्फॉर्मेशन जिसे सुन के भाई तुम्हें स्वाद ही आ जाएगा। तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड चैनल पे नहीं तो अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेलेक्ट कर लेना। एंड वीडियो पे गाइस हर एक बंदा एक लाइक भी कर देना। चलो फिर गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। एंड आज के जो अपना पहला टॉपिक रहने वाला है कि भाई साहब यहाँ पर फ्री फायर के जो इंडियन मॉडरेटर्स हैं उनका क्या रिप्लाई है Free Fire India पे। क्योंकि तुम्हें पता है जो इंडिया है ना फ्री फायर का इंडियन सर्वर उस, उसको कंट्रोल करते हैं इंडियन मॉडरेटर्स। मतलब फ्री फायर के जितने भी ऑपरेशन होते हैं, ऑपरेशन इन the sense जितनी भी मतलब एडवर्टाइजमेंट होती है फ्री फायर की, जितनी भी प्रमोशन या जितने भी जो गेमर्स को we batch मिलता है एंड जो पार्टनर प्रोग्राम है, ये सब कुछ हैंडल किया जाता है फ्री फायर के इंडियन मॉडरेटर्स के द्वारा। अभी गाइस तुम सोच रहे होंगे भाई अगर फ्री फायर के इंडियन मॉडरेटर्स ये सब कुछ करते हैं, सारे इंडिया में ऑपरेशंस रन करते हैं फ्री फायर के, तो उन्हें पता ही होगा Free Fire India कब आने वाला है।
तो सो
अल्फा भाई आपने उनसे पूछा नहीं क्या? गाइस मैं इस चीज का भी क्लियर कट आंसर देता हूँ। तो भाई जो फ्री फायर के इंडियन मॉडरेटर्स हैं, भाई तुमने बेवकूफ बंदे बहुत देखे होंगे बट इनसे बेवकूफ कोई हो ही नहीं सकता, मैं साफ साफ बता रहा हूँ।
हैं।
भाई मैं बता दूं अगर तुम्हें पार्टनर प्रोग्राम में आना है ना, इनके पार्टनर प्रोग्राम में जिनमें जिसमें तुम्हें we batch मिलता है, डायमंड मिलते हैं, ये सब मिलता है, तुम्हें इनकी पूरी चाटनी पड़ेगी।
पड़ेगी।
सर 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 भाई ये सिस्टम है, ठीक है, मैं साफ साफ बता रहा हूँ पार्टनर प्रोग्राम का। एंड गाइस इनसे अगर हम कुछ पूछ लें कि भाई साहब फ्री फायर कब आएगा, ये सीन वो सीन, अगर हम इनसे पूछ लें तो भाई ये दिखाते हैं एटीट्यूड कि तुम्हें क्या मतलब ये वो, मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें बोलते हैं।
बेशर्मो शर्म करो शर्म।
अब से गाइस एक साल पहले मैं फ्री फायर के पार्टनर प्रोग्राम में था, जिस टाइम मतलब मतलब न्यू न्यू अपना फ्री फायर बैन हुआ था, ठीक है, एक डेढ़ साल पहले। सो गाइस पता क्या सीन हुआ, मैं फ्री फायर के पार्टनर प्रोग्राम में था, तो फ्री फायर जैसे बैन हुआ तो रात को हम मतलब मैं गेम्स विद शुभ एंड एक और पार्टनर प्रोग्राम का बंदा था, हम वो थे कॉल पे थे बेसिकली, ठीक है, व्हाट्सएप कॉल पे थे।
तो
तो हमने बाय चांस जो फ्री फायर का मॉडरेटर है तो उसे बुला लिया एंड हमने उनसे पूछा कि सर जी बताओ फ्री फायर बैन क्यों हुआ, क्या रीजन था क्या नहीं। बंदे ने पता क्या एटीट्यूड दिखाया कि तुमको क्या, ये दूसरा बंदा कौन है, ये पार्टनर प्रोग्राम पार्टनर नहीं है फ्री फायर का, ये वो फलाना ढिमकाना। मतलब बंदों की तमीज़ देख रहे हो तुम, मतलब भाई हम इनके प्रमोटर्स रहे, इनकी गेम को प्रमोट कर रहे हैं, एट the and ये ऐसी बातें कर रहे हैं कि इस क्यों बुला लिया कॉल पे, एंड वो बंदा निकल गया, भाई निकल जाओ और क्या है।
मतलब
और फिर मैं कुछ महीनों बाद मैं भी पार्टनर प्रोग्राम में से निकल गया।
भाई फ्री फायर के पार्टनर प्रोग्राम में निकलने से बाद भी भाई पीपी के बंदों के साथ कांटेक्ट तो रहता ही है। तो मैंने मॉडरेटर से पूछा भी कि भाई कब गेम आएगा, बहुत बंदों से पूछा, बट उनका यही रिप्लाई है, मतलब वही बकवास मार रहे हैं भाई, कॉमन सी चीज़ है। एंड भाई और भी मेरे दोस्त हैं पार्टनर प्रोग्राम में जो वो भी पूछते हैं ना, उनको भी ऐसा एटीट्यूड में जवाब देते हैं। मतलब भाई फ्री फायर के इंडियन मॉडरेटर्स कुछ काम के नहीं, अगर गरेना की सिंगापुर टीम इस चीज़ को देख रही है, तो मारो भाई ऐसे मॉडरेटर्स को, कुछ फायदा नहीं, इनको ना तमीज़ है बात करने की इतना।
लात
मेरा तो सही बता रहा हूँ, पीपी के बंदों के साथ बहुत गंदा एक्सपीरियंस रहा है। फ्री फायर के जो मॉडरेटर्स हैं इंडिया के, बहुत ज़्यादा गंदा एक्सपीरियंस रहा है।
है।
इनको हटा के कोई ढंग की टीम लाओ यार, जिन जिनको कुछ पता हो भाई अगले को कैसे ट्रीट करना है, कैसे भाई क्या बोल लूँ भाई ऐसे गंदी टीम के लिए।
सो
तो भाई स्कूल मिला के जो फ्री फायर का जो मॉडरेटर इंडिया के हैं वो सारे के सारे कोई काम की नहीं है भाई, कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करते वो हैं, मेरे को नहीं पता क्या है, वो अजीब ही है भाई, ठीक है, एलियन लगते हैं मेरे को तो सही बताऊँ तो, वो कुछ काम के नहीं है, वो कोई इन्फॉर्मेशन देने वाले अपने फ्री फायर इंडिया को लेके। अभी गाइस जो अभी की लेटेस्ट क्या बोलते हैं इन्फॉर्मेशन आई है वो मैं तुम्हारे साथ शेयर करना चाहता हूँ।
एंड
उन्हें देख के भाई मैं बताऊँ, पहले तो तुम होने वाले हो खुश, तुम बोलोगे यार फ्री फायर आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया, फिर तुम रोने वाले हो। अभी क्या सीन है वो तुम्हारे तुम्हारे सामने अभी मैं शेयर करने वाला हूँ, तुम देखो।
ओके।
सो, सबसे पहले गाइस मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ फ्री फायर का एक ऑफिशियल आर्टिकल जो अभी लॉन्च हुआ है फ्री फायर के ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसमें गरेना ने कंफर्म किया है इंडियन टीम का participation in Free Fire World Series 2024 global finals in Brazil. अगर तुम्हें ये चीज़ समझ नहीं आई मैं तुम्हें थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ भाई।
अगले
फ्री फायर का एक बहुत बड़ा टूर्नामेंट होने वाला है, ब्राजील में होने वाला लैंड टूर्नामेंट होगा एंड फ्री फायर का सबसे बिगेस्ट टूर्नामेंट है ये, ठीक है। तो बेसिकली भाई साहब यहाँ पर फ्री फायर वालों ने उनके आर्टिकल में लिखा है कि उन्होंने कंफर्म किया है कि इंडियन टीम भी पार्टिसिपेट करेगी इस वाले टूर्नामेंट में, समझ रहे हो।
ठीक है। एंड
गाइस फ्री फायर इंडिया की टीम तभी पार्टिसिपेट कर पाएगी जब फ्री फायर इंडिया आएगा एंड इसको अप्रैल मंथ में ही आना पड़ेगा, फरवरी या मार्च, मार्च तक ही आना पड़ेगा। अगर मार्च तक भी फ्री फायर इंडिया नहीं आता है तो भाई समझ लो इसमें पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाएगी। इसके क्वालिफिकेशंस इंडिया में ही होंगे, थोड़े टूर्नामेंट्स होंगे तभी जाके तो क्वालिफाई करेगी। तो मतलब एट दी एंड अपने को मार्च तक फ्री फायर इंडिया मिलना चाहिए, तब जाके अपना फ्री फायर की मतलब इंडियन टीम पार्टिसिपेट कर पाएगी इस ग्लोबल टूर्नामेंट में। एंड फ्री फायर ने ये चीज़ कंफर्म की कि इंडिया की टीम भी पार्टिसिपेट करेगी।
इतनी खुशी।
तो अब तुम खुश हो गए कि यार फ्री फायर इंडिया तो आने वाला है, बहुत जल्द आने वाला है, एक महीने के अंदर अंदर में आ जाएगा। बट रुको ज़रा, सब्र करो, फ्री फायर वाले तुम्हारी खुशियों को चूर चूर करने के लिए तैयार बैठे हैं। और उसके बाद पता क्या हुआ, एक दिन के अंदर अंदर में जैसे उन्होंने कंफर्म किया कि इंडियन टीम भी होएगी, उसके बाद उन्होंने ये चीज़ हटा दी, इंडिया का नाम हटा दिया भाई, बाकी सारी कंट्रीज़ का नाम था, इंडिया का नाम उसी टाइम हटा दिया, इंडिया का उनकी वेबसाइट से नेम रिमूव कर दिया। मतलब गाइस तुम हिपोक्रेसी देख रहे हो, एक तो इन्होंने छः महीनों से गेम को लॉन्च नहीं किया, पेंडिंग में डाल रखा है भाई, अभी तक कुछ गेम नहीं आ रहा, फ्री फायर इंडिया आ ही नहीं रहा भाई, और उसके बाद भी ये इंडिया का नाम हटा दिया।
दिया।
इससे क्या है भाई, और बंदे डिमोटिवेट हो रहे हैं यार। मैं तो सही बताऊं गेम खेलने का भी मन नहीं करता आजकल, क्योंकि कोई होप ही नहीं है भाई। फ्री फायर इंडिया आने वाला था, आने वाला था, ऐसे ही बोल रहे हैं सारे, कभी अभी तक आ ही नहीं रहा।
सो
गाइस अभी तुम्हारे दिमाग में डाउट होगा कि यार फ्री फायर इंडिया अब कब आएगा, अगर यहाँ से भी नाम हटा दिया तो क्या expected date and Free Fire India delay क्यों हो रहा है, इसका रीज़न भी बहुत सारे बंदों के दिमाग में होगा कि रीज़न क्या है। तो जितना मेरे को लगता है ना भाई, जितना भी रीज़न है वो निकल के आ रहा है गवर्नमेंट से परमिशन अप्रूवल नहीं हुई इनकी।
की
साफ साफ बात है गाइस, यही हो सकता है गवर्नमेंट में कुछ चल रहा है भाई, इनकी इंटरनल बातें चल रही हैं, वो कुछ हो रहा है भाई अंदर ना अंदर कुछ हो रहा है, बहुत बड़ी चीज़ हो रही है। क्योंकि पता है अभी तक तो लॉन्च हो जाना चाहिए था भाई गेम, कोई भी मतलब कोई ऐसी रुकावट हो ही नहीं सकती भाई, कोई इंटरनल इशू भी नहीं हो सकता, सर्वर का इशू भी नहीं हो सकता, कि इतने महीने गेम डिले हो, समझ रहे हो? जब तक मतलब गवर्नमेंट ने Free Fire India को अप्रूवल नहीं दिया अभी तक एंड इन इन बेवकूफ़ों ने free fire India play store पर शेड्यूल लगा रखा है। भाई जब अप्रूवल मिल जाता तब लगा देते शेड्यूल। ये क्या बात हुई यार, छः महीनों से तुम फ्री फायर के प्लेयर्स के इमोशन के साथ खेल रहे हो, ये बहुत गलत बात है, मैं सही बताऊँ तो। सो गाइस अभी मैं एट the end बता देता हूँ Free Fire India की एक्सपेक्टेड डेट क्या कुछ रह सकती है कि किस दिन अपना Free Fire India आने वाला है, लॉन्च होने वाला है। सो मैं भाई सबसे पहले क्लियर कट आंसर देता हूँ, जब तक गवर्नमेंट का अप्रूवल नहीं मिलेगा Free Fire India लॉन्च नहीं हो सकता। भाई फ्री फायर में दम ही नहीं है कि वो ऐसे बिना अप्रूवल के लॉन्च कर दे। तो सबसे पहले अपने को चाहिए गवर्नमेंट का अप्रूवल, जिसमें टाइम क्यों लग रहा है क्योंकि तुम्हें पता है सरकार चेंज होने वाली है, न्यू इलेक्शन आने वाला है, मतलब चेंज क्या होने वाली है भाई, वापस से वही सरकार बनने वाली है। सो वही बात है भाई, जब तक इलेक्शन का ये प्रोसीजर नहीं होता ना भाई, मेरे को लग रहा हो आ सकते अपनी फ्री फायर, तो एक्सपेक्ट करके चलो भाई, मैं तुम्हें झूठी उम्मीदें तो दूंगा नहीं। बाकी अगर मेरे को कोई इंटरनल इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो भी मैं तुम्हें शेयर कर दूंगा, झूठी उम्मीदें तो मैं देने नहीं वाला। मेरे को जितना लग रहा है साल के एंड तक ही आ पाएगा अपना Free Fire India, वो भी किस्मत है, किस्मत रही साल के एंड तक आ जाएगा, वरना भूल जाओ भाई Free Fire India कभी आएगा नहीं जितना मेरे को लग रहा है, समझ रहे हो। साल के एंड तक वेट करो या मिड में भी आ सकता, कुछ नहीं कह सकते। गाइस कोई भी अगर मेरे को बड़ा अपडेट मिलेगा ना Free Fire India को लेके, भाई तुम्हारा भाई तुम्हें सबसे पहले वीडियो बना के बताएगा। तो मेक श्योर प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा के रखना, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ कोई भी फेक इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करूंगा, जो Free Fire India को लेकर रियल इन्फॉर्मेशन होगी वही शेयर करूंगा। तो मेक श्योर सारे सारे बंदे सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना।